Shehnaaz ने कई सारे इंटरव्यूज में Bigg Boss 13 के दिनों को याद किया है और उन्होंने उन पलों को भी याद किया है जब उन्हें बहुत सारी बातों को सुनाया जाता था। शहनाज ने बहुत कुछ टॉलरेट किया है भाई Bigg Boss 13 में। उन्हें उनकी लैंग्वेज के लिए बहुत कुछ बोला जाता था क्योंकि वो ठीक से हिंदी नहीं बोल पाती थी, हिंदी पंजाबी मिक्स करके बोलती थी, तो उस बात को लेकर भी शहनाज को काफ़ी ज़्यादा कुछ सुनाया गया और ये बातें खुद Bigg Boss 13 में रहने वाले Contestant ने किया है। उन्हें बहुत ज़्यादा डाउन करने की कोशिशें की, कभी उनके कपड़ों को लेकर, कभी उनकी बॉडी को लेकर, मतलब बॉडी शेमिंग भी उनकी बहुत हुई है Bigg Boss 13 में। इन बातों को कई बार कबूला है Shehnaaz Gill ने और अब biggboss के एक्स Contestant ने भाई पूरी बातों को खोलकर रख दिया है। बहुत सारा सच उगला है उन्होंने और बहुत कुछ बताने की कोशिश की है। क्या है पूरी बात बताएंगे आपको अपने इस वीडियो में, तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। Bigg Boss 13 में जब शहनाज आई तो बहुत सारे लोग उनका मजाक उड़ाते थे। उनमें से सबसे पहला नाम हम पारस और माहिरा का लेना चाहेंगे, जिन्होंने कई सारे टैग उन्हें दिए, जेलेसी का टैग दिया और न जाने क्या-क्या जो अब हम बोलना भी नहीं चाहते, लेकिन हाँ उनके कपड़ों को लेकर उनकी बॉडी शेमिंग तक की गई। तो पारस माहिरा ने ये चीजें सबसे ज्यादा की Bigg Boss में रहते हुए। शहनाज को डाउन करने की कोशिशें तो हर Contestant ने की हैं, सिद्धार्थ को छोड़कर अगर हम बात करें तो। तो शहनाज का Bigg Boss का सफर इतना भी आसान नहीं रहा है भाई, बहुत मुश्किलों भरा रहा है। शहनाज ने सब कुछ झेला, सब कुछ झेला, कभी किसी को पलट कर कुछ नहीं कहा, कभी सिंपैथी नहीं ली। उन्हें भी बहुत चोटें लगती थी टास्क के दौरान, लेकिन उनका बखान उन्होंने कभी नहीं किया। तो ये सारी वो बातें जो उनकी अच्छाई और सच्चाई को दिखाते हैं और ये सिर्फ हम फैन होने के नाते नहीं कह रहे, कई सेलिब्रिटी इन चीज़ों को मानते हैं, ऑडियंस भी इन चीज़ों को मानती है और Bigg Boss के एक्स Contestant भी इन बातों को दिल खोलकर मानते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं andy की। andy को आप सभी जानते होंगे यार, Bigg Boss में आ चुके हैं, Bigg Boss के एक्स Contestant रह चुके हैं और बहुत पॉपुलर भी रहे थे वो जब वो Bigg Boss में थे और आज भी वो रिव्यूज वगैरह करते हैं। तो उन्होंने शहनाज के लिए स्पेशली एक वीडियो बनाया है और उन्होंने अपनी वीडियो में कहा है कि Shehnaaz Gill, आप ट्रांसफॉर्मेशन से पहले भी खूबसूरत थे और आज भी बहुत खूबसूरत है, क्योंकि ये खूबसूरती आपके दिल की खूबसूरती है, आपके अंदर की शाइन है जो आपके चेहरे पर और बॉडी लैंग्वेज में झलकती है। आगे andy ने कहा कि आप ऐसे ही खूबसूरत रहेंगी क्योंकि आपका दिल बहुत खूबसूरत है, इसलिए आप लाखों लोगों के दिलों पर राज करती हैं।
आगे andy ने कहा कि आपका आने वाला प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा हिट और सुपर हिट हो, क्योंकि आप सचमुच वो चीज़ें डिजर्व करती हैं। All the best Shehnaaz Gill, ऐसा andy का माना मानना है और कहना भी है। तो सचमुच andy ने उन तमाम लोगों के मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारा है और सच उगल के रख दिया है कि जो लोग Shehnaaz की बॉडी शेमिंग किया करते थे Bigg Boss 13 में, आज वो अपने ही पॉडकास्ट में Shehnaaz का नाम जप रहे हैं। भाई हम किसकी बात कर रहे हैं आप सभी समझते हैं, शायद हमें नाम लेने की भी जरूरत नहीं है। वो अपने हर एपिसोड में Shehnaaz का नाम जप रहे हैं और यहाँ पर हम कहते हैं कि Shehnaaz आज उन सबसे बहुत आगे निकल चुकी हैं, क्योंकि Shehnaaz ने उन चीज़ों के लिए मेहनत की है भाई, और Shehnaaz को अभी और आगे जाना है और बड़ा मुकाम पाना है, जिसके लिए भाई फैंस को हमेशा Shehnaaz का सपोर्ट करना है। तो क्या आप Shehnaaz का सपोर्ट करते हैं? तो कमेंट में आकर हमें जरूर बताएं। कमेंट बॉक्स में Shehnaaz Gill पर अपना सपोर्ट और प्यार बरसा दे भाई, और वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाए ताकि Shehnaaz को और भी ज्यादा हाइप मिल सके, और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे आगे की हर लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द पाने के लिए। Thanks for watching guys.